हाई गाइज कैसे आप सभी मजे में होंगे पढ़ाई अपनी एक दम दम्दार तरीके hypocrite से कर रहे होंगे जोश अच्छी अच्छी क्लासी आपलोगों को हमाई तरफ से प्रवाइड हो रही हैं सारी क्लासी साप लोग देख रहे हो बहुत इसी रहने वाली है जिन लोगों ने अभी तक मैस पूरी नहीं पड़ी है वो लोग भी आज की क्लास को देख सकते हैं और अगर आप लोग अपनी मैस रीजिंग इंदी इंग्रिश पूरा पढ़ना चाहते हैं तो आप लोगों को हमारे चैनल पर प्लेलिश मिल जाए सब्सक्राइब चलिए पहला कोशिन आप लोगों तर को इसक्राइं पर है आज मैं सिर्फ आप लोगों के सामने 10 स्कॉषन शाल करूंगा मैं जोर देकी साव करेंगे यह कैस नरे को won法 मक्सूद कर yarale करें होगा ज़्यादा टाइम वेस्ट भी नहीं होगा सीधा पॉइंट पर बात करेंगे कोशन से आज का जो पेपर है वह हमारा डी ट्रिपल एस्पी असिस्टेंट ग्रेड 314 फैब 2024 शिफ्ट वन का पेपर है पहला कोशन आप लोगों को 24 और 25 यहाँ पर आ जाएगा 25,200 माइनस करेंगे यहाँ पर 728 में से तो 800 में से 2280, 1000 हमारा वैसा बचाता, 1080 हमारा यहाँ पर आ जाएगा और यह हमारा पॉजिटिव कर रहेगा डिवाइड करना है हमें किस से 10 से तो यह हो जाएगा 25200 है और 1080 तो यानि कि 2628 हो जाएगा ये कितना हो जाएगा 2628 divided by 10 तो आंसर आजाएगा आपका 2628 यानि कि 2628 ओप्शन नमबर एक करेक्ट हो जाएगा question number second what will be the value of 80% of 460 plus 56% of 5600 80% यानि कि 80% of 460 80% percentage हटाते हैं तो डिवाइड किस से करते हैं 100 से तो एक 0 ये cancel एक 0 ये cancel तो 8 की गुणा होगी 8 multiplied by 46 प्लस में यहाँ पर क्या होगा percentage को 00 से काट दीजिए तो 56 की गुणा होगी किस से 56 से यानि कि यहाँ पर आ जाएगा 56 का square 48 और 32 यहाँ पर 368 आ जाएगा 56 की गुणा जब 56 से करेंगे तो 3136 आप लोगों का आंसर आएगा 3136 तीन हजार 136 आठ और 6 यहाँ पर आता है 4 एंड में आपका आना चाहिए 4 option number A देखो सिर्फ एक ही option ऐसा है जिसका unit place पर 4 है तो आंसर आपका वही सही है 368 को अगर आप जोड़ोगे भी तो 8 और 6 14 14 3 और 1 4 4 और 6 10 10 और यहाँ पर हो जाएगा एक और तीन चार चार और एक पांच और तीन तीन हजार पांसो चार तो option देखो unit place से आंसर निकालो question number 3 sum of 28600 is lent out at 6.2% देखो 100 पे में एक साल की बात करें अगर एक साल पे 6.2% धनराशी से कितना ब्याज मिलेगा 6.2 कितना मिलेगा 6.2 रुपे मिलेगा एक साल में 6.2% से 100 और पे कितना मिलेगा 6.2 रुपी इंट्रेस्ट मिलेगा यह क्या मिलेगा में इंट्रेस्ट तो amount कितनी हो जाएगी 106.2 हो जाएगी वही अगर मैं बात यहां पर 10 साल की करूँगा 10 years की करूँगा तो कितना मुझे interest मिलेगा 62 रुपे का interest मिलेगा हर साल 6.2 का मिल रहे है 10 साल तक कितना रुपे मिल जाएगा 62 रुपे का मिल जाएगा तो amount कितनी हो जाएगी 162 हो जाएगी हमें 100 की value दे रखी है 100 की value कितनी है 100 क्या था initial amount कितने रुपे जो की हमारा 28600 था 28600 100 की value पता है हमें 162 की value निकाल नहीं है 162 की value क्या होगी यह हो जाएगी 00 कार्ट दीजिए 162 multiplied by 286 6 गुणा में 2 करोगे तो unit plates पे क्या आएगा 2 आएगा और आप लोगों के पास options में सिर्फ एक ही ऐसा option है जिसके unit plates पे क्या है 2 है तो 46,332 यही आप लोगों का answer हो जाएगा आप लोग गुणा करके देखेंगे तो भी यही आपको answer मिलेगा ठीक है आगे बढ़िए question number 4 पर again simplification का question है यहाँ पे आप लोगों ने देखा कि 20 की अगर 2 से divide करेंगे तो कितना बजएगा 10 यहाँ पे 4 है multiplied by 4 यहाँ पे पहले solve होगा क्योंकि यह bracket में है 82 में से 32 जाएगे तो आप लोगों का answer आएगा 50, 50 की 4 से गुणा करेंगे तो 200 200 प्लस में 10 आप लोगों का answer आगया 210 option number a correct हो गया question number 5 sum of 4 consecutive even number is 964 पहले consecutive का मतलब लगातार sum संक्या है यानि की even numbers तो मान लो a आपका even number है इसके next आपकी even number क्या होगा a plus 2 होगा इससे पहले वाला क्या होगा a minus 2 होगा यह क्यों मान लिए क्योंकि addition करने में हमें आसानी होगी minus 2 plus 2 कदम हो जाएगा अब आपको इसके बाद a plus 4 भी होगा यह आपके 4 लगातार क्या होगए even number होगए अब हमें क्या करना है इन सभी का sum करना है इन सभी को जोड देना है इन सभी का जोड हमें कितना बताया गया 964 बताया गया minus 2 से minus 2 plus 2 काट दो तो 1, 2, 3 और 4 4 a plus में 4 is equals to 964 4 से divide कर दो या फिर 4 पहले इतर minus कर दोगे तो क्या हो जाएगा 4 a 960 के बराबर हो जाएगा a की value आप लोगों की कितनी हो जाएगी 2 से जाएगा 240 हो जाएगा a की value 240 हो गई हम से पूछा गया था smallest कौन सा है smallest कौन सा था भाई a minus 2 था a minus 2 की value कितनी हो जाएगी 240 minus 2 यानि की 238 option number b आप लोगों का correct हो गया question number is of 34% of a and 45% of b यानि की 34 upon 100 multiplied by a plus 45 upon में 100 multiplied by b upon में 2 ये किसके बराबर है 3 5 3 by 5 of a minus b के बराबर है ये हमें दे रखा है दोनों के difference के बराबर दे रखा है हमें क्या find करना है हमें find करना find b as a percentage of a a की percentage के रोप में b की value find हमें करनी है तो हमारा ये कितना हो जाएगा ये हो जाएगा आपका 34 a plus 45 b upon में 200 हो जाएगा ये हो जाएगा आपका 3 by 5 a minus b 5 से काटोगे आप ये जाएगा 40 पर और एक सेकिंड का टेम दीजिए ये लीजिए पूरी स्क्रीन आप लोगों के सामने हो गई है 34 a upon में 40 is equals to plus 45 p upon में 40 is equals to 3 a minus 3 b ठीक है यहाँ पर solve कर देते हैं हम इसे पहले अगर इसे बात करें तो 3 a उदर ले जाएगे 3 a minus 34 upon में 40 a ये किसके बराबर हो जाएगा 45 upon में 40 b plus 3 b के बराबर हो जाएगा क्योंकि ये जो minus वाला था इसको हम इदर ले आए हैं और 34 plus 40 को इदर ले गए हैं दूसरी साइड हम ले गए हैं तो हमारा हो जाएगा 40 और 3 120 a 120 में से 34 जाएगे तो 86 a बचेगा 86 upon में 120 86 upon में 40 sorry 86 upon में 40 a किसके बराबर हो जाएगा 40 plus में 120 165 165 upon में 40 B के बराबर हो जाएगा 40 से आप 40 को काट दीजिए B किसके बराबर हो गया है B बराबर हो गया है 86 upon में 165 165 इसको स्टार्टिंग में थोड़ा ज्यादा बड़ा बड़ा लिख दिया कोई बात नहीं तो हमारा ये अपन में 1 a के बराबर तो B को अगर percentage value में हमें find करना है तो ये कितना हो जाएगा 86 upon में 165 multiplied by 100 और ये किसके बराबर होना जाए multiplication में किसके होना जाए A के multiplication में होना जाए तो ये आपका approximately कितना आ जाएगा 52.12 percentage of A तो B की क्या value आ गई आपकी 52.12 percentage of A यानि कि आप लोगों का option number D correct हो गया है option number D आगे बढ़ते हैं question number 7 पर question number 7 उमीद कर रहा हूँ आप लोगों को दिख रहा होगा ये देखिए study the following information carefully and answer the question below table shows the investment of Neha and Sneha in three different insurance companies policies LIC की है NPS की है और ELSS की है यहाँ पे Sneha ने investment करी है और ये Neha ने investment करी है question है अगर प्रिया यानि की तीसरी ही लड़की की जो investment है वो है 50% of average investment of Sneha in NPS and LIC then find the total investment of Priya in ELSS ELSS में जो investment है वो 50% है हाफ है किसकी है जो कि Sneha की investment है NPS में Sneha की investment NPS में और LIC में तीस अजार पांसो और पच्चिस अजार पांसो यह हो जाएगा 2600 2600 और तीस अजार चपन अजार चपन अजार 56,000 56,000 है जो आप लोगों की दोनों का सम है और 50% of average यह भी ध्यान रखना है 50% of average यानि कि हाफ किसका 56% का हाफ यानि कि हाफ और 56% जो है दोनों का जो average है स्निया की जो LIC का जो investment है और NPS का investment है वो टोटल होता है 56,000 और उसका average उसका average हो जाएगा हमारे पास 56,000 अपन में तू उसका 50% यानि कि 1 by 2 यानि 56 को अगर हम 4 से multiply sorry divide करेंगे तो क्या जाएगा 14 पर जाएगा तो 14,000 उसकी क्या है investment है किसमे ELSS में किसकी प्रिया की option number C correct हो जाएगा question number 8 simplify करना यहाँ पे आप लोगों का 24 ही आप लोगों का LCM आ जाएगा तो पहले आजाएगा 24 प्लस में फिर यह आजाएगा 2 से 12 3 से जाता यह 8 पे 4 से जाता है यह 6 पे और 6 से जाता है 4 पर और 24 से जाएगा यह 1 पर 12 और 8 20 6 और 4 10 यानि कि यह हो जाएगा 30 30 और 24 आप लोगों का कितना हो जाएगा 54 54 प्लस में 155 55 अपॉन में 24 यह आप लोग काट होगे तो आपका जाएगा 2 पे जाएगा 48 48 के बाद बचेगा 77 यानि कि आप लोगों का 70 यानि कि हमारा फिर से 2 पे जाएगा 48 ठीक है 2.2 फिर उसके बाद यह 48 और 9 2.29 तो अप्रोक्सिमेटली आप लोगों का यह कितना हो गया 2.3 हो गया परसेंटेज में 2.3 सिंप्लिफिकेशन करने के बाद ऑप्शन नमबर D आप लोगों का करेक्ट हो गया हमारी एग्जाट वेल्यू निकल रही थी 2.29 हमने थोड़ असा इसको आगे राउंड फिगर में करा तो 2.3 आप लोगों का अंसर आ गया क्वेशन नमबर 9 अब विमेंस वेज वाज रिडूस बाई 24 परसेंट पहले 24 परसेंट उसका रिड़क्शन कर दिया गया फिर जो रिड़क्शन था उसमें ही उसको 24 परसेंट क्या बढ़ा दिया गया है आप लोगों को फाइनल आंसर निकालना है आज के कोशन का एक ही होमवक है जो की कोशन नमबर 9 है फटा फट आंसर निकाल के दीजिए बहुत प्यारा कोशन है सिंपल सा कोशन है इससे इजी कोशन और कोई नहीं हो सकता आपका रिड़क्शन यानि कि आपका जो परसेंटेज वाले जो चेप्टर है उसमें यह कोशन आप लोगों के लिए होमवक है आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका आंसर बताना है कोशन नमबर 10 LCM of two numbers is 105 LCM हमें दे रखा है 105 GCD GCD क्या होता है Greatest Common Divisor यानि की HCF HCF की ही बात करी गई है यह आप लोगों का 21 दो संक्या है A ratio B जिनके बारे में मैं रेशो बता रखी है कि 1 ratio 5 है अगर हमें A को मान लेते हैं कि X है तो B कितना हो जाएगा 5X हो जाएगा आप लोगों को पता है कि LCM की अगर हम multiply करेंगे GCD से यानि की SCF से multiply करेंगे तो वो किसके बराबर होता है product of two numbers के बराबर होता है X into में 5X ही हो जाएगा आपका 5X square LCM यानि की 105 multiplied by 21 तो 5 की अगर गुणा multiply, divide करेंगे 105 से तो ये भी जाएगा 21 पे X square का मतलब है 21 का square यानि की X की value आप लोगों की आ गई है 21 हम से पूछा क्या गया था हम से पूछा गया था largest number यानि की largest number हमारा कौन सा है B है तो B का मतलब है 5X 5X का मतलब है 5 की गुणा 21 से चलिए अब आप लोगों से मिलेंगे कल जिसमें और 10 कोशन लेके हैंगे डेली इसी तरीके की क्लासिस के लिए आप लोगों हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएगे हर कोशन को हम सॉल्व करेंगे चाहे वो easy है चाहे वो hard है चाहे वो एक पेज में हो रहा है चाहे वो दो पेज में हो रहा है सारे के सारे कोशन आप लोगों के सामने सॉल्व होंगे इसी तरीके से आप लोग हमारे साथ बरकरार रखिए मैं आप लोगों की उम्मीदों पे खरगा उतरूँगा हर दिन आप लोगों के पास आप लोगों के लिए अलग अलग क्लासिस लाता रहूँगा फिर मुलाकात होगी बाई बाई टेक केर नमस्ते